हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। और आज Class 12 के स्टूडेंट्स के लिए हम Physics में एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आ चुके हैं। आज आपको बताएंगे फोटोन की ऊर्जा और संवेग में संबंध क्या है इन दोनों में। आ, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है एक नंबर में, यानी कि अगर आप केवल इसका संबंध लिख देंगे ई और पी में क्या होता है, आपको वहाँ पर एक नंबर मिल जाएगा। चलिए बताते हैं आपको कि फोटोन की ऊर्जा और संवेग में संबंध होता क्या है। क्या होता है? पी बराबर ई अपॉन सी। क्या होता है? पी बराबर ई अपॉन सी। साथ में आप बोला करिए ताकि आपको भी ये याद हो जाए। क्या है? P बराबर ई अपॉन सी। पी क्या है यहाँ पर? P है संवेग। P क्या है? संवेग है। और संवेग बराबर क्या होता है? पहले आपको बता चुके हैं, द्रव्यमान गुणे वेग। ठीक है, फिर उसके बाद E क्या है? E यहाँ पर ऊर्जा है, यानी कि एनर्जी। किसकी ऊर्जा है? तो वो फोटोन की ऊर्जा है। हमने आपको जब आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत प्रभाव समीकरण पढ़ा, पढ़ा रहे थे तो वहाँ पर हमने आपको बताया था E बराबर होता है एच न्यू, और वहाँ पर हमने आपको क्या बताया था कि एक फोटोन की ऊर्जा कितनी होती है? एच न्यू होती है। क्या होती है? एच न्यू होती है। इस तरीके से जो निशान बनाया इसको बोलते हैं न्यू। ठीक है, तो हमने फिर उसके बाद क्या लिख दिया है? देखिए ई की जगह पर क्या लिख दिया है? एच न्यू, क्योंकि ई की जगह पर हम एच न्यू रख सकते हैं। दोनों क्या होते हैं? एक दूसरे के बराबर। कि फिर क्या आपने आपको बताया एक फोटोन की ऊर्जा कितनी होती है? एच न्यू। अगर आया है एग्जाम में ऊर्जा और संवेग में संबंध, तो आप केवल P बराबर ई अपॉन सी भी लिख सकते हैं, या आप P बराबर लिख सकते हैं एच न्यू अपॉन में C, और फिर आप बता देंगे जहाँ पर एच न्यू क्या है, वो फोटोन की ऊर्जा है। फिलहाल आपको E लिखिए जहाँ से आपको डायरेक्ट पता चल सके कि ये क्या है, ऊर्जा है, और P क्या है, संवेग है। आपको जहाँ करके लिख कर भी दिखाना होगा। अगर आप जहाँ करके नहीं लिख कर दिखाएंगे तो हो सकता है एग्जामिनर जो है वो आपको आधा नंबर ही दे। इसलिए अगर आप लिखेंगे पूरा आपको ये फॉर्मूला लिख देंगे, साथ ही साथ नीचे आप लिख के इस तरीके से जहाँ करके लिख दें कि P ये है और E क्या है, ऊर्जा है। या आप इस तरीके से नहीं लिखना चाहते हैं तो जिस तरीके से हमने लिखा है इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं कि यदि फोटोन की ऊर्जा E हो और संवेग P हो तो ये हमारा फॉर्मूला इसका क्या हो जाएगा, P बराबर E अपॉन सी। उम्मीद करते हैं कि पूरा क्लास आपको अच्छे से समझा पाए हों होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे फिर मिलते हैं एक ऐसी क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।